Welcome to my YouTube channel. तो आज हम देखेंगे भारत में समाजशास्त्र की उत्पत्ति कैसे हुई, क्या क्या परिस्थितियाँ रही और कब समाजशास्त्र की उत्पत्ति भारत में हुई। और पिछली वीडियो आपने नहीं देखी है तो ज़रूर विजिट करें। हमने उसमें कई सारे वीडियोस के थ्रू मतलब पाँच छः वीडियो पढ़ी हैं, मैंने डाली हैं जो फर्स्ट यूनिट से रिलेटेड हैं। शुरुआती जो हमारे समाजशास्त्र की पृष्ठभूमि रही, कैसी रही और किन किन विचारकों ने कौन कौन सा कंट्रीब्यूशन दिया, क्या क्या कॉन्सेप्ट है उनके, वो कुछ मैंने इंक्लूड करते हुए उन वीडियो को प्रोवाइड कराया है। तो आप उसे ज़रूर विजिट करिए। और वो हमारा जो समाजशास्त्र का जो उत्पत्ति हुई थी फ्रांस, जर्मनी, इंग्लैंड आदि देशों में किस तरीके से हुई है, पूरा डिटेल में मैंने उसमें बताया हुआ है, तो आप ज़रूर विजिट करें। उसके बाद ये आप समाजशास्त्र के जो भारत में है समाजशास्त्र, ये वीडियो को देखें। यदि आप ये देख ले रहे हैं तो उसके बाद इससे पहले आप उन वीडियो को ज़रूर ज़रूर देखें, क्योंकि जो हम सीरीज़ चला रहे हैं पीजीटी का जो क्लास चल रहा है वो कंटिन्यू चलता रहेगा। तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें। मैं नहीं चाहती आपका कोई भी जो कंटेंट है या कोई भी क्वेश्चन है हमारे सिलेबस से आउट ऑफ आए, ठीक है। तो मैं कंटिन्यू वीडियो बनाती रहूँगी और चैनल से जुड़े रहिए। प्रिपरेशन यदि कर रहे हैं पीजीटी की sociology सब्जेक्ट आगे जो 22 में वैकेंसी आने वाली है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो।
चलिए तो देखते हैं समाजशास्त्र में जो समाजशास्त्र का सॉरी भारत में समाजशास्त्र का उद्भव और विकास कैसे हुआ। तो 1914 से 1947 तक भारत में समाजशास्त्र का औपचारिक प्रतिस्थापन युग कहा जाता है, क्योंकि यहाँ पे एक मतलब धीरे कुछ चीज़ें बनी, कुछ चीज़ें बिगड़ी। उस समय तक जो था समाजशास्त्र को प्रतिस्थापन युग कहा गया। औपचारिक रूप से समाजशास्त्र की जो नींव पड़ी थी वो धीरे धीरे पड़ रही थी, ठीक है, इस वजह से। तो चलिए देख लेते हैं। भारत में सर्वप्रथम जो मुंबई विश्वविद्यालय है 1914 में स्नातक स्तर पर अध्ययन अर्थशास्त्र के साथ शुरू हुआ। जो अर्थशास्त्र के साथ जो समाजशास्त्र का जो अध्ययन हुआ वो कहाँ हुआ था? मुंबई विश्वविद्यालय में। अभी रिसेंटली पीजीटी का एग्ज़ाम हुआ था, उसमें क्वेश्चन आया था कि जो आपका भारत में समाजशास्त्र का अध्ययन किस विश्वविद्यालय से प्रारंभ होता है, तो ऑप्शन दिए थे, मुंबई भी दिया हुआ था और आपका लखनऊ विश्वविद्यालय दिया गया था। तो कई बच्चों ने तो लखनऊ लगा दिया था, जबकि मुंबई विश्वविद्यालय में प्रारंभ हुआ था सर्वप्रथम, ठीक है। आगे देखते हैं। और ये जो प्रारंभ हुआ था आपका स्नातक स्तर, तो 1919 में इस विश्वविद्यालय में जो ब्रिटिश समाजशास्त्री पैट्रिक गेडिंग्स थे, उनकी अध्यक्षता में समाजशास्त्र विभाग की स्थापना की गई थी। और ये 1924 में जी एस घुरिये ने इनको भारत का जो समाजशास्त्र का जनक कहा जाता है। तो क्वेश्चन यदि आ जाता है कि भारत में समाजशास्त्र के जनक कौन कहे जाते हैं, तो वो कहे जाते हैं आपके जी एस घुरिये, ठीक है, जी एस घुरिये जी कहे जाते हैं।
आगे देखते हैं 1914 में कलकत्ता विश्वविद्यालय में प्रोफेसर ब्रजेंद्र नाथ सील के प्रयत्नों से अर्थशास्त्र के साथ समाजशास्त्र का अध्ययन कार्य प्रारंभ हुआ। किसके साथ? ब्रजेंद्र नाथ सील के प्रयत्नों से अर्थशास्त्र के साथ समाजशास्त्र का। अब यहाँ पे 1917 में कलकत्ता विश्वविद्यालय में कब से प्रारंभ हुआ? 1917 में हुआ। आगे देखते हैं 1921 में लखनऊ विश्वविद्यालय में डॉक्टर राधा कमल मुखर्जी की अध्यक्षता में समाजशास्त्र विभाग की स्थापना हुई। लखनऊ विश्वविद्यालय में किस किसने की है? राधा कमल मुखर्जी की अध्यक्षता में विभाग की स्थापना हुई 1921 में। और कलकत्ता विश्वविद्यालय में अर्थशास्त्र के साथ कब पढ़ाया गया ये? 1917 में। तो आपको बिल्कुल कंफ्यूज नहीं होना है, वीडियो एक दो बार ज़रूर देखें जिससे आपका जो कॉन्सेप्ट है बिल्कुल क्लियर हो जाए। आगे देखते हैं 1923 में मैसूर तथा आंध्र आंध्र प्रदेश विश्वविद्यालय में समाजशास्त्र का अध्ययन कार्य प्रारंभ किया। 1923 में जो मैसूर तथा आंध्रा विश्वविद्यालय में समाजशास्त्र समाजशास्त्र का जो अध्ययन अध्यापन कार्य समा प्रारंभ हुआ था वो हुआ था 1923 में, 1923 में। आगे देखते हैं पूना विश्वविद्यालय में श्री जो श्रीमती इरावती कर्वे थी उनकी अध्यक्षता में समाजशास्त्र की स्थापना हुई थी उन्नीस सौ उनतालीस में, नाइनटीन ट्वेंटी थर्टी नाइन में, 1939 में। ठीक है, 1947 के पश्चात देश के अन्य भागों में समाजशास्त्र का अध्ययन एवं अध्यापन प्रारंभ हुआ। जैसा कि पहले हमने बताया फ्रांस में भी, जैसा कि हमने फ्रांस में समाजशास्त्र की उत्पत्ति हो जाती है, वेस्टर्न की बात करें तो, क्योंकि उस वहीं समाजशास्त्र की उत्पत्ति हुई है, उसके बाद समाजशास्त्र जो है भारत में आया है। तो वहाँ पे जब 1838 में समाजशास्त्र की उत्पत्ति की थी ऑगस्ट कॉम्ट ने, उसके बाद फ्रांस में तो हो गई, लेकिन उसका जो अध्यापन कार्य कहें या उत्पत्ति कहें तो फ्रांस रही, लेकिन उसका जो अध्यापन कार्य हुआ पहले अमेरिका में हुआ। ठीक है, उस वीडियो को आपने नहीं देखा है तो ज़रूर विजिट करें कि समाजशास्त्र का जो धीरे धीरे समाजशास्त्र की उत्पत्ति भारत की ओर हुई। ठीक है, वहाँ पे भी फ्रांस, अमेरिका, जर्मनी, इंग्लैंड, ठीक है, यूरोप के पूरे क्षेत्रों में फैली। इसी तरीके से जब भारत में आई तो भारत में भी अपने अपने राज्य जैसे लखनऊ, इलाहाबाद, आंध्रा, पूना जैसे अन्य जगहों पर समाजशास्त्र जो है धीरे धीरे अध्यापन के तौर पे, एक विषय के तौर पे पढ़ाया जाने लगा। ठीक है, आगे देखते हैं भारत को समाजशास्त्र के विकास हेतु निम्न जो शोध संस्थान हैं वो ये हैं, देख लेते हैं कौन कौन है। भारत में Tata institute of social sciences जो मुंबई में है, इस एग्जाम में आ जाता है क्वेश्चन, तो इसे भी नोट डाउन करके रखिएगा।
J K institute of sociology and social works ये कहाँ है? लखनऊ में है। इंस्टीट्यूट ऑफ सोशल साइंसेज ये आगरा में है आपका। पटना में उन्नीस सौ इक्यावन तथा इंदौर विश्वविद्यालय में, बड़ौदा में उन्नीस सौ चौवन में, उन्नीस सौ अट्ठावन में उस्मानिया विश्वविद्यालय में, दिल्ली में उन्नीस सौ उनसठ में अध्यापन कार्य प्रारंभ हुआ है, ठीक है। और भारत में समाजशास्त्र के विकास में प्रमुख विचारकों का जो योगदान रहा है उनको भी थोड़ा सा देख लेते हैं, कौन-कौन से विचारक थे जिनका योगदान रहा। तो वो जो आपके हैं थिंकर, वो हैं आपके हट्टन जी, रिजले, घूरिये, मजूमदार, कपाड़िया, एस सी दुबे, देसाई, श्रीनिवासन। पश्चिम है समाजशास्त्री ये। और भारतीय परंपराओं के आधार पर आनंद कुमार स्वामी, ए के शरण, डॉक्टर नगेंद्र तथा नरमेश्वर प्रसाद। पश्चिमी और भारतीय परंपराओं दोनों के को आधार बनाकर सरेना जी हैं, मुखर्जी हैं, डीपू जी, डीपी जी हैं, मुखर्जी जो हैं, प्रभु जी हैं, इरावती कर्वे जी हैं, प्रोफेसर जो सच्चिदानंद जी हैं और योगेंद्र अटल हैं, योगेंद्र सिंह है, डॉक्टर नगेंद्र हैं। तो ये सभी जो थिंकर हैं आपके भारत में जो अध्ययन अध्यापन हुआ है उसमें इनका योगदान रहा है। और भी कई सारे थिंकर हैं जिनका योगदान रहा है, फिलहाल हमने यही इंक्लूड किए हैं जो बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, ठीक है। तो पश्चिम से जो कॉन्सेप्ट को लेते हैं वो हट्टन जी हैं, रिजले हैं, घुरिये जी हैं, मजूमदार हैं, कपाड़िया हैं, घुरिये जी हैं, दुबे जी हैं, देसाई हैं और श्री निवासन हैं। तो आपको ये याद रखने हैं। परम, भारतीय परंपराओं के आधार पर कौन-कौन है? आनंद कुमार स्वामी हैं और ए के शरण हैं और आपके नगेंद्र हैं, डॉक्टर नरमेश्वर प्रसाद हैं। और पश्चिमी और भारतीय परंपराओं के आधार पर माने तो सरेना है, मुखर्जी हैं, डीपी मुखर्जी हैं, प्रभु जी हैं, कर्वे जी हैं, सच्चिदानंद हैं, योगेंद्र अटल जी हैं और सिंह जी हैं आपके योगेंद्र सिंह नगेंद्र। तो ये है आपके थिंकर हैं जो आपके भारत में समाजशास्त्र की जो उत्पत्ति हुई उसके विकास में इन लोगों का बहुत बहुत योगदान है। कुछ और पॉइंट की टर्म मैं आपको बता दूं, जो आपके राधा कमल मुखर्जी, मजूमदार वगैरह हैं, जो राधा कमल मुखर्जी, मजूमदार, विनय कुमार सरकार और प्रोफेसर निर्मल कुमार बोस, डॉक्टर ब्रजेंद्र नाथ सेल, ये सब क्या थे? विद्यार्थी थे, ठीक है।
आगे हट्टन जी और मजूमदार ने भारतीय जनजातीय का सूक्ष्म विश्लेषण किया है। हट्टन जी ने और मजूमदार ने क्या किया है? भारतीय जनजाति का जो व्यवस्था का सूक्ष्म विश्लेषण किया। सूक्ष्म और वृहद, सूक्ष्म मतलब छोटे छोटे स्तर का वर्णन किया है। और आपके घुरिये जी ने प्रयास किया है इंडियन सोशियोलॉजिकल सोसाइटी जो उन्नीस सौ बावन में स्थापित की थी। और घुरिये ने जी ने जो सोशलॉजिकल बुलेटिन जो पत्रिका थी उसका भी प्रकाशन किया था। तो ये भी की टर्म है, आप लिख लीजिए, मैंने यहाँ पे नोट डाउन नहीं कर रखा है, बता रही हूँ तो आप नोट कर लीजिए, ठीक है। आगे आपके जो थिंकर हैं कपाड़िया जी, उन्होंने भारत में जो विवाह, परिवार, नातेदारी व्यवस्था को अपने अध्ययन का आधार बताया है और इन्होंने अध्ययन किया तो इस इनको आधार बनाकर अपने अध्ययन अध्यापन कार्य या अध्या उस पर अध्ययन किया है, ठीक है। और इरावती कर्वे ने क्या किया है? नातेदारी संगठन का अध्ययन किया है इन्होंने भारत की। और दुबे जी ने क्या किया है? दुबे जी हैं, देसाई हैं और मजूमदार ने भारतीय ग्रामीण समुदाय का अध्ययन किया है, ठीक है। तो आपको ये भी याद रखने, क्वेश्चन में काफ़ी हेल्प रहेंगे आपके की टर्म। सामाजिक और आर्थिक कारक जो एक दूसरे को प्रभावित करते हैं, प्रवृत्ति को सामाजिक अर्थशास्त्र के नाम से जाना जाता है। इसके विकास में जो राधा कमल मुखर्जी हैं और डीपी मुखर्जी का नाम जो है उल्लेखनीय है, उन्होंने इस चीज़ में काफ़ी योगदान दिया हुआ है। और राधा कमल मुखर्जी जो हैं अर्थशास्त्र का संस्थापक सिद्धांत जो है उनका अर्थशास्त्र का संस्थापक सिद्धांत का प्रतिपादन किया। किसने किया है? डॉक्टर राधा कमल मुखर्जी ने। और आपने प्रवासिता का सिद्धांत भी दिया है। प्रवासिता का सिद्धांत किसने दिया है? राधा कमल मुखर्जी ने। और डीपी मुखर्जी ने क्या किया है? अर्थशास्त्र संबंधी प्राचीन ज्ञान को इतिहास व समाजशास्त्र से जोड़ा है। क्वेश्चन यदि आ जाता है कि अर्थशास्त्र संबंधी प्राचीन ज्ञान को इतिहास और समाजशास्त्र से किसने जोड़ा है, तो ये आपके डीपी मुखर्जी हैं। ए के शरण ने क्या किया है? ए के शरण ने भारतीय सामाजिक संरचना को समझने के लिए भारतीय सामाजिक मूल्यों को अच्छी तरह समझने पर बल दिया है, ठीक है। और आगे आपके नर्मदेश्वर प्रसाद जो थिंकर हैं आपके, उन्होंने क्या किया है? उन्होंने जाति व्यवस्था के अध्ययन के आधार पर भारतीय समाज को समझने का प्रयास किया है। डीपी मुखर्जी ने क्या किया है? भारतीय समाज का अपना स्वयं का कोई चिंतन नहीं है। आपने भारतीय परंपराओं क्या किया है? भारतीय परंपराओं के अध्ययन को भारतीय समाज के समझने हेतु आवश्यक माना है। आप मार्क्सवादी चिंतक से प्रभावित थे। मतलब ये है कि आपके जैसे कार्ल मार्क्स हैं, मार्क्सवादी जो हैं, उन्हीं को, उन्होंने ही मार्क्सवाद उन्हीं के नाम से जाना जाता है। द्वंद्ववाद को ही मार्क्सवाद कहा जाता है।
तो ये जो हमारे थिंकर हैं डीपी मुखर्जी, तो इन डीपी मुखर्जी को उनका समर्थक माना जाता है। कहने का मतलब उन उसी परिप्रेक्ष्य को इन्होंने अपनाया है डीपी मुखर्जी ने, मार्क्सवादी, इसलिए कहा जाता है कि मार्क्सवादी परिप्रेक्ष्य को फॉलो करते थे। डीपी मुखर्जी की आगे है समाजशास्त्र परंपराओं का अध्ययन है। डीपी मुखर्जी क्या कहते हैं कि जो परंपराओं का अध्ययन है। आगे देखते हैं और P H Landis, P H Landis की जो डिफिनेशन है, विज्ञान विज्ञान ही है, चाहे वह भौतिक शास्त्र में हो या समाजशास्त्र में। और ये लैंडिस का है, बहुत इंपॉर्टेंट है कि विज्ञान विज्ञान ही है, चाहे वह भौतिक शास्त्र में हो या समाजशास्त्र में। किसने कहा है? लैंडिस ने। ठीक है, तो आज के थे ये हमारा वीडियो और काफ़ी हेल्पफुल रहे होंगे ये क्वेश्चन। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करिएगा। नेक्स्ट वीडियो में हम डेफिनेशन को कवर करेंगे जो समाजशास्त्र में थिंकरों ने डेफिनेशन दी है, तो उसे देखेंगे। एग्जाम में पूछी भी जाती हैं डेफिनेशन। तो इस तरीके से हमारा फर्स्ट यूनिट कवर हो जाएगा। और नेक्स्ट जो ये वीडियो, एक और वीडियो आने के बाद हमारा जो एमसीक्यूज हम सॉल्व करेंगे फर्स्ट यूनिट की। ठीक है, तो इसी तरह चैनल से जुड़े रहें, चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि जो भी स्टूडेंट हैं जिनको इसकी नीड है वो उनको ज़रूर इसके इसका लाभ मिल सके। और क्लासेस चल रही हैं तो ज़रूर सबको ज़्यादा से ज़्यादा चीनों चीज़ें प्रोवाइड हो सकें, कंटेंट प्रोवाइड हो सके लोगों को। तो बस यही आपसे एक्सपेक्ट करते हैं। और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं और जल्द ही मिलते हैं। ठीक है, तो प्रिपरेशन के लिए बेस्ट ऑफ लक और नेक्स्ट वीडियो जल्द ही आ जाएगी। तो कोई क्वेरी रह गई हो तो कमेंट बॉक्स में मेंशन कर सकते हैं। ठीक है, thanks watch.